जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस बार महाशिवरात्रि पर बहुत ही सर्वासिद्ध योग बनने जा रहा है। महाकाल की विशेष कृपा होने जा रही है। इस योग में अगर आप एक वस्तु शिवलिंग पर चढ़ाकर खा लेते हैं तो यकीन मानिए आपको मन वांछित संतान की, धन की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, पति पत्नी में नहीं बनती है या घर में ग्रह क्लेश रहता है या किसी भी कार्य में आपको बाधा आ रही है, संतान प्राप्ति में, पुत्र प्राप्ति में, विवाह में, तो इस उपाय को जरूर करें। जिस भी मनोकामना के लिए इस उपाय को किया जाए तो निश्चित ही आपको उसमें सफलता मिलती है। दोस्तों, महाशिवरात्रि का दिन बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ माना गया है। हमारे ग्रंथों में, शास्त्रों में भी महाशिवरात्रि का बहुत अधिक वर्णन किया गया है। इस दिन सभी देवी देवता भी भगवान शंकर का पूजन करते हैं। भगवान शंकर के भक्त बम बम भोले का जयकारा लगाते हैं। इस दिन बहुत ही शुभ दिन माना गया है। महाकाल का सबसे बड़ा दिन माना जाता है। इस दिन बहुत ही सर्वासिद्ध योग भी बनने जा रहा है। तो इस योग में आपको भगवान शंकर का पूजन पूरे विधि विधान से अवश्य करना चाहिए। जिस भी मनोकामना के लिए इस दिन भगवान शंकर का पूजन किया जाए तो निश्चित ही आपकी जो इच्छा है बहुत ही शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर चार पहर की पूजा का महत्व बताया जाता है। अगर आप चार पहर की पूजा नहीं कर सकते तो आप दो पहर की पूजा तो अवश्य करें, यानी सुबह के समय भगवान शंकर का पूरे विधि विधान से पूजन करें और सायकाल के समय भी आप भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। दोस्तों, भगवान शंकर का पूजन यानी पंचामृत से अभिषेक अवश्य करना चाहिए। हो सके तो गाय का दूध, घी मतलब दही और शहद और शक्कर जरूर लें और थोड़ा सा गंगा जल भी जरूर लें। आप चाहे तो अलग-अलग भी ले सकते हैं, नहीं तो आप इकट्ठा पंचामृत भी बना सकते हैं। दोस्तों, दूध से भगवान शंकर का अभिषेक करने से पुत्र की प्राप्ति होती है। गाय के घी से अभिषेक करने से वंश की वृद्धि होती है। शक्कर से बच्चों में मतलब मधुरता आती है, मिठास आता है और शहद से घर परिवार में मतलब मधुरता बनी रहती है। तो हर चीज़ का अलग-अलग महत्व बताया गया है। तो आप पंचामृत से भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें और जो भी आपके पास भगवान शंकर की प्रिय वस्तु है, बेलपत्र, भांग, धतूरा, मतलब फल फूल तो अवश्य चढ़ाएं। साथ ही इस दिन आपको जो भोग लगाना है, आपको एक या दो केला ले सकते हैं, उनको आपको काट कर शहद में मतलब डालकर आपको सात बार मतलब एक एक जो केला आपने मतलब पीस काटा है उसको शहद लगाकर अपनी मनोकामना बोलकर शिवलिंग पर अर्पित करना है, यानी भगवान शंकर को भोग लगाना है। दोस्तों, बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि मैम कटा हुआ कोई भी फल, कोई भी चीज़ मतलब भगवान को नहीं चढ़ाई जाती, भगवान शंकर को। लेकिन देखिए दोस्तों, हम भगवान शंकर को चढ़ा नहीं रहे, हम उनको भोग लगा रहे हैं, यानी उनको खिला रहे हैं। आप कोई भी चीज़ कैसे खाते हैं, काट कर ही खाते हैं। तो आपको काट कर, केला काट कर सात बार भगवान शंकर को भोग लगाना है और बचे हुए फल को यानी यानी बचे हुए प्रसाद को आपको स्वयं ग्रहण करना है। अगर आपकी कोई भी संतान नहीं है तो पति पत्नी दोनों ग्रहण करें, या जिस भी कार्य में जिसमें भी आपको बाधा आ रही है तो प्रसाद अवश्य ग्रहण करें।
महाकाल की कृपा से आपकी जो इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर ऐसा दुर्लभ योग कई वर्षों में देखने को मिलता है, तो इस दिन ये उपाय अवश्य करें। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।